नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। बज चुके हैं सुबह के साढ़े छह और आज है सिक्सटीन ऑफ दिसंबर। तो आज के करंट अफेयर एनालिसिस के साथ और अपने एमसीक्यू सेशन के साथ बिल्कुल हम जुड़ चुके हैं। जितने भी कैंडिडेट्स एस्पायरेंट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, फटाफट सेशन को क्या कर देना है भाई, शेयर कर देना है, जिससे ज्यादा से ज्यादा कैंडिडेट्स जो हैं उन्हें न्यूज से क्या किया जा सके, अवगत कराया जा सके। फटाफट बता दो कि वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है, everything is okay, all set, सब कुछ सही है, जल्दी से बता दो एक बार। तो सेशन को जो है फटाफट क्या करते हैं हम स्टार्ट करते हैं। देख लेते हैं कि हमारे साथ साथ कौन कौन कनेक्टेड है। ओके, उमेश सर हमारे साथ कनेक्टेड है, रविंद्र सर is here. जल्दी से बता दो कि वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है, everything is okay, all set, सब कुछ सही है, येस और नो? यस। तो हमारे आज के हैशटैग से शुरुआत करते हैं और वो कौन सा है, I can I will है हमारा आज का हैशटैग। पंकज सर जुड़ चुके हैं, good morning, Hanuman is here, Santosh sir is जुड़ चुके हैं हमारे साथ, शिवम सर जुड़ चुके हैं हमारे साथ, और मैंने देखा था कोई राजस्थान से भी हमारे साथ कनेक्टेड है, आदिप खान जो है हमारे साथ राजस्थान से कनेक्टेड है, Dhamma is here, Divyansh sir, Ravi sir, Charu is here, Charu ma'am जुड़ चुकी हैं हमारे साथ, स्मृति मैम आ गई हैं, Ritesh sir is here, Vivekananda. तो बहुत सारे नए नए कैंडिडेट्स भी हमारे साथ आज जुड़े हुए हैं। तो बिल्कुल फटाफट क्या कर देना है, सेशन को शेयर करते जाना है। और अगर हम बात करें आज के इंपॉर्टेंट डे से, तो बिल्कुल आज एक इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किया जा रहा है और हमारी लिस्ट के अकॉर्डिंग जो आज इंपॉर्टेंट डे है सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर को वो मनाया जा रहा है। कौन सा दिवस? विजय दिवस मनाया जा रहा है आज। पाकिस्तानी सेना ने जो है घुटने टेक दिए थे भारत के आगे और जो है बांग्लादेश को 1971 में क्या मिल गई थी, आजादी मिल गई थी। तो 1971 का जो वॉर था उस पर जो है बेस्ड है ये पूरा का पूरा कौन सा दिवस, विजय दिवस। तो आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर को विजय दिवस, जिसने बांग्लादेश को जो है क्या दिलवाई थी, आजादी दिलवाई थी। तो बिल्कुल पाकिस्तान सेना ने जो है अपने घुटने टेके थे इंडियन आर्मी के सामने। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो करंट अफेयर एनालिसिस से स्टार्ट करते हैं और पहली न्यूज आ रही है स्क्रीन पर। NITI Aayog releases vision 2035 public health surveillance in India. NITI Aayog ने जारी किया है अपना 2035 का विजन डॉक्यूमेंट, भारत में सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी, किस तरीके से जो है इंडिया में हेल्थ सर्विलियंस लेकर आया जाएगा, उसकी निगरानी की जाएगी और लोगों तक हेल्थ फैसिलिटीज पहुंचाई जाए, उसके लिए नीति आयोग ने अपना व्हाइट पेपर निकाल दिया है।
2035 तक का विजन डॉक्यूमेंट निकाल दिया है कि किस तरीके से जो है पब्लिक हेल्थ सर्विलियंस को बेहतर बनाना है कहां पर, इंडिया में। ये काम किया गया है यूनिवर्सिटी ऑफ मैनिटोबा जो है कनाडा में लोकेटेड है, उसके साथ मिलकर नीति आयोग ने एक व्हाइट पेपर निकाला है। ठीक है, जैसे हम कहते हैं कि ब्लूप्रिंट निकाल दिया, एक रूपरेखा तैयार कर दी, वैसे ही क्या निकाला जाता है, एक व्हाइट पेपर जो है वो रिलीज किया जाता है, जिसमें फ्यूचर में कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, कैसे उसे रिजॉल्व किया जाएगा, कैसे कैसे जो है लोगों से आइडियाज लिए जाएंगे, इन सब पर बेस्ड है एक व्हाइट पेपर। तो बिल्कुल अगर हम बात करें नीति आयोग की तो फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है? National Institution for Transforming India. National Institution for Transforming India NITI का फुल फॉर्म है, जो बनाया गया था कब? फर्स्ट जनवरी 2015 में। कब बनाया गया था? फर्स्ट जनवरी 2015 में नीति आयोग को बनाया गया था। अगर हम बात करें तो अगस्त 2014 में, अगस्त 2014 में जैसे ही मोदी सरकार आई तो प्लानिंग कमीशन योजना आयोग को क्या कर दिया गया, एबॉलिश कर दिया गया और 1 जनवरी 2015 से सरकार किसे ले आई, नीति आयोग को ले आई। नीति आयोग कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, संवैधानिक संस्था नहीं है, प्राइम मिनिस्टर के ऑर्डर पर बनाई गई। National Institution for Transforming India के चेयरपर्सन तो कौन है भाई, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ही है। अगर हम बात करें वाइस चेयरमैन की तो नीति आयोग के वाइस चेयरमैन कौन है, राजीव कुमार जी हैं। और नीति आयोग के सीईओ कौन है, अमिताभ कांत जी। ये जो है इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज हैं, ठीक है, किसमें जो नीति आयोग के मेंबर्स हैं। तो नीति आयोग भारत सरकार की एक थिंक टैंक की तरह काम करती है, सरकार को, राज्यों को, केंद्रों को एडवाइस प्रोवाइड करती है। तो थिंकिंग प्रोसेस एडवाइस देने का काम कौन करती है, नीति आयोग ही करती है, जिसने अपना 2035 का विजन डॉक्यूमेंट निकाल दिया है भारत में हेल्थ सर्विलियंस को, सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी कैसे की जाए और हेल्थ की सर्विसेज कैसे लोगों तक पहुंचाई जाए। अगर हम बात करें तो ये जो व्हाइट पेपर है इसे टाइटल दिया गया है, नाम क्या दिया गया है, vision 2035 public health surveillance in India. ठीक है, इसमें जो है पूरे के पूरे ये थ्री टियर हेल्थ सिस्टम को पर बेस्ड रहेगा। आयुष्मान भारत स्कीम से भी जो है सारे डेटा को कलेक्ट किया जाएगा। ठीक है, तो बहुत सारे जो है इंपॉर्टेंट फंक्शंस बताएगा कि कैसे कैसे जो है हेल्थ सिस्टम को सुधारना है, स्ट्रेंथन करना है प्राइमरी लेवल पर, फिर सेकेंडरी लेवल पर, फिर टर्शरी लेवल पर कैसे कैसे जो है केयर करनी है। अगर हम बात करें तो एक बात और इंपॉर्टेंट आती है यहाँ पे भाई, तीन तरीके के डिसीजेस कही जाती है। कौन कौन सी? प्राइमरी डिसीजेस, सेकेंडरी डिसीजेस और कौन सी डिसीजेस, टर्शरी लेवल की डिसीजेस। प्राइमरी डिसीजेस की बात करें, सर्दी खांसी बुखार हो गया, कोल्ड एंड कफ हो गया, वो प्राइमरी डिसीजेस में आता है एक्सेप्ट कोरोना। ठीक है ना। अगर हम बात करें सेकेंडरी डिसीजेस की तो सेकेंडरी डिसीजेस कौन सी कहलाती हैं, मलेरिया, डेंगू हो गया, ये सब क्या कही जाती हैं, सेकेंडरी डिसीजेस। और जो लाइफ थ्रेटनिंग होती हैं, जैसे हम बात करें टीबी हो गया, कैंसर हो गया, ये सब टर्शरी लेवल की क्या कही जाती हैं, डिसीजेस कही जाती हैं। ठीक है, तो व्हाइट पेपर में जो है बहुत सारी जो है इंफॉर्मेशन बताई गई है कि कैसे कैसे जो है एक्शन लिया जाएगा, एनहांस की जाएगी कि लोगों तक जो है हेल्थ की सर्विसेज पहुंचाई जाए, कैसे जो है कॉन्फिडेंशियली और प्रिवेसी मेंटेन की जाएगी, सेंटर और स्टेट के बीच में डेटा को शेयर करना पड़ेगा कि वो लोग कैसे कैसे काम कर रहे हैं। तो public health emergency international concern पर बेस्ड है ये पूरा का पूरा। और जो है ध्यान रखना, ये यूनिवर्सिटी ऑफ मैनिटोबा जो है वो साथ में मदद करने वाली है, जो कहाँ पर लोकेटेड है, कनाडा की यूनिवर्सिटी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगली न्यूज की तरफ आ रहे हैं। Ninth sustainable mountain development summit held in Dehradun Uttarakhand. Dehradun में नौवां सतत पर्वत विकास शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। तो सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट सम्मेलन का आयोजन किया गया वर्चुअल माध्यम से, ठीक है ना। Ninth sustainable mountain development summit जो है उसका क्या किया गया, विमोचन किया गया है। अगर हम बात करें तो नो डाउट माउंटेन्स जो है हमारे देश के एनवायरनमेंट में, इकोसिस्टम में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो कैसे कैसे जो है उनके इकोसिस्टम को बचाया जा सके, आसपास के एरियाज को कैसे रिजर्व किया जा सके जिससे ज्यादा हार्म ना हो, तो उससे पूरी रिलेटेड जो है एक सम्मेलन किया जाता है और हर साल ये सम्मेलन होता है। अगर हम बात करें तो इस बार का समिट जो था वो नौवां सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट समिट था। ये पूरी न्यूज जो है उसके बारे में हम बात करें तो इंटरनेशनल माउंटेन डे के ओकेशन पर जो है इसे वर्चुअल माध्यम के थ्रू सेलिब्रेट किया गया। चार दिन का ये जो लंबा सम्मेलन है इसे ऑर्गेनाइज किसने किया, तो ऑर्गेनाइज इसे किया इंडियन माउंटेन इनिशिएटिव, और इसके जो होस्ट किया है साथ में मिलकर वो किया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट फोरम जो उत्तराखंड देहरादून में लोकेटेड है उसने। अगर हम बात करें कि इस बार की जो 2020 की एस एम डी एस की थीम है, एस एम डी एस मतलब सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट समिट की जो थीम दी गई वो दी गई emerging pathways for building a resilient post COVID nineteen mountain economy, adaptation, innovation and acceleration. 2020 की जो थीम दी गई वो ये कही गई कि कोविड उन्नीस के बाद जो है, ठीक है, पूरी तरीके से जब ये पैंडेमिक खत्म हो जाएगा उसके बाद कैसे कैसे माउंटेन की इकोनॉमी को बचाना है, उसे इनोवेट करना है और उसे जो है पेस पर उसको एक्सेलरेट करना है, इस बेसिस पर पूरी थीम जो है इस बार की दी गई है। ठीक है, तो फोकस जो है वो थीम का ये रहा है कि सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट होना चाहिए, माउंटेन के आसपास की इकोनॉमी को और क्लाइमेट चेंज को कैसे बचाया जा सके उससे रिलेटेड जो है ये सम्मेलन आयोजित किया गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जो इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है वो ये आ रही है, renowned Sanskrit scholar Vidyachaspati Govindacharya passes away at 85। ये बात हम कर चुके थे कि प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान जो है विद्याचार्य गोविंदाचार्य जी का जो है हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया है। तो ये किस फील्ड से बिलोंग करते थे, ध्यान रखना, संस्कृत स्कॉलर थे जिनका हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो Ola to set up world's largest scooter factory in Tamil Nadu at rupees two thousand 400 करोड़। ओला तमिलनाडु में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना स्थापित करने के लिए जो है उसने इन्वेस्टमेंट कर दिया है 2400 करोड़ रुपए का, कहां पर? तमिलनाडु में। तो बिल्कुल अपनी पूरी की पूरी फील्ड को डाइवर्स करती जा रही है कंपनीज और ओला जो है वर्ल्ड्स की लार्जेस्ट स्कूटर फैक्ट्री जो है वो डेवलप कर रहा है 2400 करोड़ रुपए से, कहां पर? तमिलनाडु में जो है ये प्लांट लगाया जाएगा। अगर हम बात करें तो soft bank bank mobility platform जो ओला है, ठीक है, सॉफ्ट बैंक जो है इसे पूरी तरीके से सपोर्ट करता है। तो ओला ने एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की है किसके साथ? तमिलनाडु गवर्नमेंट के साथ। और ये जो है सबसे पहली फैक्ट्री रहेगी ऐसी तमिलनाडु में। इन्वेस्टमेंट कर रहा है ओला 2400 करोड़ रुपए का, ठीक है। तो ओला जो है अपनी फैक्ट्री ओपन कर रहा है जो लार्जेस्ट स्कूटर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी रहेगी वर्ल्ड की, ये कहा गया है, जिसमें एनुअल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी रहेगी 2 मिलियन यूनिट्स की। मतलब इतने अमाउंट में जो है इलेक्ट्रिक स्कूटर्स क्या की जाएंगी, डेवलप की जाएंगी, उनका मैन्युफैक्चर किया जाएगा। तो बिल्कुल जो मोदी जी का कंसेप्ट है आत्मनिर्भर भारत का, उसे बढ़ाते हुए आगे टू व्हीलर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो है वो अब मैन्युफैक्चरिंग हब की तरह इंडिया में काम करेगा और नो डाउट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी बहुत ज्यादा क्या होंगी यहाँ पर क्रिएट होंगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंट न्यूज निकल कर आई, Odisha to host 2023 FIH men's hockey world cup at Bhubaneswar and Rourkela. Odisha Bhubaneswar और राउरकेला में 2023 का एफआईएच मतलब मेंस हॉकी वर्ल्ड कप, पुरुष हॉकी विश्व कप की क्या करने वाला है, मेजबानी करने वाला है। तो ओडिशा को जो है ये स्पॉन्सरशिप मिल गई है कि वो होस्ट करेगा FIH men's hockey football world cup. अगर हॉकी वर्ल्ड कप की बात करें कहाँ कहाँ पर, भुवनेश्वर और राउरकेला में जो है हॉकी वर्ल्ड कप जो है क्या किया जाएगा, अब खेला जाएगा। अगर हम बात करें इस न्यूज के बारे में तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जिसका हेडक्वार्टर लुसैन स्विट्जरलैंड में है, उसने ये अनाउंसमेंट कर दिया है कि 2023 का एफआईएच मतलब federation of international hockey men's hockey world cup जो है वो होस्ट करेगा ओडिशा सेकेंड कंसेक्यूटिव टाइम, मतलब ये दूसरी बार लगातार जो है कौन होस्ट कर रहा है, ओडिशा होस्ट कर रहा है। ध्यान रखना टूर्नामेंट जो है दो वेन्यूज पर खेले जाएंगे हॉकी के, भुवनेश्वर और दूसरा वेन्यू कौन सा, राउरकेला, ठीक है ना। अगर हम बात करें तो 2018 का लास्ट जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था वो भी किसने होस्ट किया था, ओडिशा ने ही होस्ट किया था। 2023 का जो टूर्नामेंट है ये हॉकी का, ये फिफ्टींथ एडिशन है men's FIH hockey world cup का। अगर हम बात करें तो ये इवेंट जो है कौन-कौन से स्टेडियम पर होने वाले हैं, तो कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में जो लोकेटेड है और बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम जो कहाँ पर लोकेटेड है, राउरकेला में। इन दो वेन्यूज पर ये जो है ये हॉकी वर्ल्ड कप खेला जाएगा। एफआईएच हॉकी वर्ल्ड कप जो है हर चार सालों में एक बार होता है, ठीक है ना, फोर इयर्स में जो है कंडक्ट किया जाता है। लास्ट कब हुआ था भाई, 2018 में हुआ था, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें तो जो है अगला होगा 2023 का।
ठीक है, तो ये जो है होने वाला है कहाँ पर, ये होगा कहाँ पर, ओडिशा में कंडक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगली न्यूज की तरफ, तो बिल्कुल चाय प्रेमी हमारे साथ बहुत सारे जुड़े हुए होंगे जिन्हें जो है चाय बहुत पसंद होगी। तो इंटरनेशनल टी डे जो है सेलिब्रेट किया गया का फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को। ठीक है, इंटरनेशनल टी डे सेलिब्रेट किया गया फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को। अगर हम बात करें तो ऐसी बहुत सारी कंट्रीज हैं जो हाईएस्ट टी प्रोड्यूसिंग कंट्रीज में शामिल है, लेकिन चाइना उनमें से एक है जहां पर सबसे ज्यादा जो है चाय का क्या होता है, उत्पादन होता है। दूसरे नंबर पर क्या है, इंडिया में असम है। ठीक है, तो इंटरनेशनल टी डे जो है हर साल सेलिब्रेट किया जाता है कब, 15 दिसंबर को 2005 से ये सेलिब्रेट किया जाता है, जिसमें टी प्रोड्यूसिंग कंट्रीज जैसे कि India, Bangladesh, Nepal, Vietnam, Indonesia, Malawi, Malaysia, ये सब जो है क्या करती हैं, इन्होंने ही जो है इस दिवस की क्या की थी, घोषणा की थी यूनाइटेड नेशंस के साथ मिलकर। ठीक है, तो कैसे कैसे टी ट्रेड वर्कर्स को और जो चाय का उत्पादन करने वाले वर्कर्स हैं और ग्रोअर्स हैं उनकी जो है लाइफस्टाइल को कैसे बदला जा सके उस बारे में जो है बातचीत की जाती है। तो ये है कि इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है टी का, ठीक है, वर्ल्ड में, किसके बाद, चाइना के बाद, किसके बाद, चाइना के बाद। तो इंडिया में जो है असम में सबसे ज्यादा टी का क्या है, उत्पादन है। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगली न्यूज आ रही है वो ये है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अप्रूव कर दिया है reappointment of Uday Kotak as chief of Kotak Mahindra bank. RBI ने कोटक महिंद्रा बैंक के प्रमुख के रूप में उदय कोटक की फिर से नियुक्ति को क्या दे दी गई है, मंजूरी दे दी है। तो आरबीआई ने रीअपॉइंटमेंट कर दिया है उदय कोटक जी का as a chief of Kotak Mahindra bank. अगर हम बात करें उदय कोटक जी की, ठीक है, तो 2020 में जो है आरबीआई ने फिर से रीअपॉइंटमेंट कर दिया है कि उदय कोटक जी जो है एमडी और सीईओ रहेंगे किसके, कोटक महिंद्रा बैंक के। कितने सालों के लिए, 3 सालों के लिए, और ये अपना कार्यभार संभालेंगे कब से, 1 जनवरी 2021 से अपना पदभार संभाल लेंगे। अगर हम बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यह भी कहा है कि प्रकाश आप्टे जो है पार्ट टाइम चेयरमैन रहेंगे और दीपक गुप्ता जो है एमडी रहेंगे 3 सालों के लिए, किसके, कोटक महिंद्रा बैंक के। ठीक है, तो कोटक महिंद्रा बैंक के सीईओ के तौर पर उदय कोटक जी का नाम जो है फिर से रीअपॉइंटमेंट पे आ गया है। अगर हम बात करें उदय कोटक जी की, जो कोटक महिंद्रा बैंक में उनका बहुत एक लंबा कैरियर रहा है, ठीक है ना, 17 साल जो है उन्होंने कोटक महिंद्रा बैंक को दे दिए हैं, तो फिर से उनका जो है रीअपॉइंटमेंट कर दिया गया है। कोटक महिंद्रा बैंक जो है ऐसा पहला बैंक है देश का जिसने वीडियो केवाईसी फैसिलिटी इंट्रोड्यूस की थी अपने कस्टमर्स के लिए, तो इंपॉर्टेंट है। ठीक है, केवाईसी नो योर कस्टमर होता है, जब हम खाता खोलने जाते हैं तो बैंक हमसे कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स मांगता है, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, आईडी प्रूफ हो गई, एड्रेस प्रूफ हो गया, इसके अलावा फोटोग्राफ। तो कोटक महिंद्रा बैंक ऐसा पहला बैंक रहा देश का जिसने वीडियो, वीडियो के जरिए जो है केवाईसी फैसिलिटी प्रोवाइड की थी अपने कस्टमर्स को सेविंग अकाउंट्स पर, कि वो घर बैठे ही वीडियो के थ्रू जो है अपने केवाईसी को क्या कर सकते हैं, डन कर सकते हैं। कोटक महिंद्रा बैंक जो है 2003 में कोटक महिंद्रा फाइनेंस लिमिटेड की तरह जो है काम करता था, जिसे कमर्शियल बैंक में पूरी तरीके से क्या कर दिया गया था, कन्वर्ट कर दिया गया था।
ठीक है ना। कोटक महिंद्रा फाइनेंस लिमिटेड जो थी इंडिया की सबसे पहली नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी रही जो पूरी तरीके से कन्वर्ट हुई एक कमर्शियल बैंक में। तो कोटक महिंद्रा फाइनेंस लिमिटेड हुआ करता था 1985 में, 2003 में जो है ये ऐसा पहला NBFC non banking financial company रही है जिसे कन्वर्ट कर दिया गया किसमें, एक कमर्शियल बैंक में। हेडक्वार्टर कहाँ पर है कोटक महिंद्रा बैंक का, तो मुंबई महाराष्ट्र में है हेडक्वार्टर। और टैगलाइन इंपॉर्टेंट है, लेट्स मेक मनी सिंपल, ठीक है। और एमडी और सीईओ फिर से रीअपॉइंट कर दिए गए हैं 3 सालों के लिए, कौन, उदय कोटक जी। तो इंपॉर्टेंट है कोटक महिंद्रा बैंक क्योंकि सबसे पहला बैंक रहा जिसने वीडियो केवाईसी की शुरुआत की। फिर सबसे पहली ऐसी जो है एनबीएफसी रही, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी रही जिसे कन्वर्ट कर दिया गया किसमें, एज अ कमर्शियल बैंक के तौर पर पूरी तरीके से क्या कर दिया गया, कन्वर्ट कर दिया गया। मुझे जो है जल्दी से बता दो भाई, किसी भी बैंक और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी में, एनबीएफसी में डिफरेंस क्या होता है? एक दो डिफरेंस तो बता दो, किसी भी बैंक या फिर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी में डिफरेंस क्या होता है भाई। बहुत बढ़िया, यस दीपक सर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। <clears throat> आरबीआई जो है त्रिलोकी कुमार सर पूछ रहे हैं किस बेसिस पर नोट छापती है, तो एक सिस्टम बना हुआ है MRS system, minimum reserve system, ठीक है। उस बेसिस पर जो है 1956 में ये सिस्टम आया था और इसी बेसिस पर जो है क्या किया जाता है, नोट को छापा जाता है। मतलब अगर आप सीधी सी बात कर लो तो सोना जो है हमारे देश में काम करता है, गोल्ड रिजर्व के बेसिस पर क्या छापा जाते हैं, नोट छापे जाते हैं। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें, विजय प्रताप सर जुड़े हुए हैं हमारे साथ। भाई 250 से ज्यादा लोग जो है जुड़े हुए हैं, जल्दी जल्दी सेशन को क्या करते जाना है, शेयर करते जाना है। छोटा सा डिफरेंस बता दो किसी भी बैंक और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी में क्या डिफरेंस होता है। भाई ये कंपनी है ना, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, तो कौन से एक्ट में रजिस्टर्ड होगी, कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड होगी। बैंक है तो कौन से एक्ट में रजिस्टर्ड होगा, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में रजिस्टर्ड होगा। मुझे बता दो कंपनीज एक्ट नया वाला जो है कब लाया गया था। बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे जुड़े होंगे जो कॉमर्स या फाइनेंस बैकग्राउंड से होंगे, तो कंपनीज एक्ट जो है नया वाला कब लाया गया है। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जैसे हम मैग्मा फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस, इन सब की बात कर लें तो ये एनबीएफसी की तरह काम करती हैं जो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड होती हैं, ठीक है। एनबीएफसी जो है उनमें हम खाता नहीं खोल सकते, डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करती। बैंक जो है वो डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, ठीक है। इसके अलावा नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो है अपने नाम पर चेकबुक इशू नहीं करती, बैंक अपने नाम पर चेक इशू करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक बात ध्यान रखना भाई, non banking financial companies NBFC जो होती हैं वो एटीएम ओपन कर सकती हैं और उन एटीएम को किस तौर पर जाना जाता है ध्यान रखना, व्हाइट लेबल एटीएम, जिसमें से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जो है automated teller machine ATM open कर सकती हैं, जिन एटीएम को किस नाम से जाना जाता है, व्हाइट लेबल एटीएम के तौर पर जाना जाता है। भाई बहुत बढ़िया, कंपनीज एक्ट नया वाला बता दिया, 2013 का है, बहुत बढ़िया।
ठीक। अच्छा, व्हाइट लेबल एटीएम जो non banking financial companies open करती हैं उन्हें व्हाइट लेबल एटीएम क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसमें किसी भी बैंक का लोगो नहीं होता, ठीक है, इसलिए उसे क्या कहा जाता है, व्हाइट लेबल एटीएम कहा जाता है। हम जनरली देखते हैं कि हम जिस बैंक की एटीएम मशीन से पैसा निकालते हैं उसमें क्या होता है, बैंक का लोगो होता है, लेकिन अगर किसी बैंक का लोगो नहीं है वहां पे तो समझ लेना कि वो NBFC non banking financial company के द्वारा खोला गया क्या है, एटीएम है, जिन्हें क्या कहा जाता है, डब्ल्यूएलए मतलब व्हाइट लेबल एटीएम के तौर पर जाना जाता है। और देश का सबसे पहला व्हाइट लेबल एटीएम जो है उसे टाटा की एक सहायक company Tata communication payment solution limited ने खोला था, जिसका नाम क्या था भाई, इंडी कैश। तो देश का सबसे पहला व्हाइट लेबल एटीएम खोला था टाटा की सहायक कंपनी ने, जिसका नाम था क्या, इंडी कैश। और ये ओपन कहां पर हुआ था, महाराष्ट्र के थाने डिस्ट्रिक्ट में इसे क्या किया गया था, ओपन किया गया था, ठीक है ना। तो ध्यान रखना कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो एटीएम ओपन करती है उन एटीएम को किस तौर पर जाना जाता है, व्हाइट लेबल एटीएम के तौर पर जाना जाता है। नेक्स्ट आ रहे हैं, अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। संसद हमले की 19वीं बरसी पर द शौर्य अनबाउंड नामक किताब का क्या किया गया है, विमोचन किया गया है। तो पार्लियामेंट पर जो अटैक हुआ था, पार्लियामेंट पर जो अटैक हुआ था उसकी नाइनटीन्थ क्या रही, एनिवर्सरी रही है, जिसके उपलक्ष्य में द शौर्य अनबाउंड जो है बुक का क्या किया गया है, विमोचन किया गया है। तो आप ओम बिरला जी को जो है यहाँ पे देख सकते हो, जिन्होंने इस पुस्तक का क्या किया है, विमोचन किया है, लॉन्चिंग की है द शौर्य अनबाउंड, ठीक है। अगर हम बात करें तो ये सीआरपीएफ पर बेस्ड है कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स ने किस तरीके से जो है पार्लियामेंट पर जब अटैक हुआ था उस पर क्या किया था, अपना एक्शन किया था, तो उस पर ये बेस्ड जो है पूरी की पूरी बुक है। तो नाइनटीन्थ एनिवर्सरी जो रही पार्लियामेंट अटैक की, जो रहा हुआ था कब, थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को हुआ था। तो ओम बिरला जो है, ओम बिरला जो है स्पीकर लोकसभा के, उन्होंने एक बुक रिलीज की है the Shaurya unbound tales of valour of the CRPF central reserve police force. तो पार्लियामेंट हाउस न्यू दिल्ली में जो अटैक हुआ था उसकी 19वीं एनिवर्सरी रही, उस पर जो है इस बुक का क्या किया गया, विमोचन किया गया, किसके द्वारा, लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी के द्वारा। ये जो बुक है ये लिखी है, को ऑथर की है किसने, नीतू ने, जो डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल है, डीआईजी है किसकी, सीआरपीएफ की, और एम दीनाकरण जो डीआईजी है सीआरपीएफ के। इसके अलावा बहुत सारी टीम जो है इसमें शामिल रही है, लेकिन इंपॉर्टेंट रहेंगी नीतू जी जो डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल है कौन, सीआरपीएफ की, और डीआईजी सीआरपीएफ के एम दीनाकरण, इन दोनों ने मिलकर इस बुक को क्या किया है, लिखा है, ठीक है। ओम बिरला जो है इस बुक का इन्होंने क्या निकाला है, हिंदी वर्जन निकाला है। इस बुक का इन्होंने क्या निकाला, हिंदी वर्जन निकाला है। जो पार्लियामेंट पर अटैक हुआ था थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर 2001 में, ठीक है ना, उस पर ये बेस्ड है बुक पूरी की पूरी तरीके से। और ये जो बुक है इसमें इंक्लूड किया गया है किस किस का नाम, कांस्टेबल कमलेश कुमारी अशोक चक्र जिन्हें दिया गया था पोस्टुमसली मरणोपरांत। इसके अलावा जो अलग अलग शौर्य चक्र विजेता थे उन पर यह बुक पूरी तरीके से क्या है, बेस्ड है। अगर हम बात करें 2001 में जो इंडियन पार्लियामेंट अटैक रहा थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को, जिसमें पांच टेररिस्ट जो लश्कर तैयबा के थे और जैश ए मोहम्मद के थे, उन्होंने अटैक किया था इंडियन पार्लियामेंट में, ठीक है। इसमें जो बहुत लोगों की जाने गई गई थी, बहुत सारे जो है दिल्ली पुलिस के पर्सनल क्या हो गए थे, जिनका देहांत हो गया था, ठीक है ना। तो और पूरे के पूरे टेररिस्ट को जो है मार तो गिराया था, लेकिन बहुत सारा जो है लॉस देखने को मिला था। तो उसी पर बेस्ड है ये बुक द शौर्य अनबाउंड, ठीक है। विमोचन किसने किया है ध्यान रखना, तो लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने किया है। और लिखा किस किसने है, तो नीतू ने, जो डिप्टी इंस्पेक्टर हैं, डीआईजी हैं सीआरपीएफ की, और एम दीना करण ने जो है इस बुक को लिखा है। अगर हम बात करें तो एक जो है बात सामने आई वो ये है कि रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में जो है ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर चीफ गेस्ट के तौर पर रहेंगे। तो ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर ने जो है भारत के इनविटेशन को स्वीकार किया है और अब जो है रिपब्लिक डे की परेड पर जो है ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर जो है चीफ गेस्ट के तौर पर आएंगे। तो अगर हम बात करें ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर है कौन, बोरिस जॉनसन जो है, ये फाइनली डिसाइड कर लिया गया है कि वो जो है चीफ गेस्ट रहेंगे इंडिया के रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में। तो यूके ने जो है इसका कंफर्मेशन दे दिया है और पूरी तरीके से जो है क्या किया गया है, एक्सेप्ट कर लिया गया है इन्विटेशन को जो इंडिया की तरफ से था, ठीक है ना। तो इंडिया और यूके के बीच में जो है अब बहुत सारे फॉरेन रिलेशंस वैसे भी क्या हो रहे हैं, मेंटेन किए जा रहे हैं। तो फाइनली जो है क्या कर लिया गया है, एक्सेप्ट कर लिया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये कुछ अपकमिंग बैचेस हैं जो हम वेडनेसडे से स्टार्ट कर रहे हैं। तो सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर की बात करें आज से, तो एक से तीन जो है सीजीएल सीएचएसएल का एक बैच और टेन थर्टी से ट्वेल्व थर्टी आईबीपीएस पीओ क्लर्क और सुबह आठ से दस भी आईबीपीएस पीओ क्लर्क का बैच की शुरुआत हो रही है। इसके अलावा हर वेडनेसडे से जो है न्यू बैचेस शुरू होते हैं। आप ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए mahendras डॉट ओ आर जी की वेबसाइट को विजिट करके आप बेसिक से पूरे के पूरे मटेरियल को ले सकते हो और बेसिक से पूरे के पूरे कोर्स को क्या कर सकते हो, आप कंप्लीट कर सकते हो। तो जैसा कि बहुत सारे एग्जामिनेशन लाइंड अप हैं, तो अब जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे सारे के सारे बैचेस। जल्दी से बता दो कि सब जो है एमसीक्यू के लिए रेडी हो कि नहीं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए सब लोग रेडी हो कि नहीं। भाई जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं तीन सौ टच करने वाले हैं। चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन देखने की नहीं होगी, कहाँ पे आ जाना है, कमेंट बॉक्स में आ जाना है और आंसर देने की शुरुआत कर देनी है। तो बिल्कुल सब लोग जो है रेडी हो चुके हैं कि नहीं, जल्दी से बता दो। दीपक कमल सर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, भाई पापा की परी भी हमारे साथ जुड़ी हुई है, Kiranjeet Kaur is here, Sharad sir जुड़ चुके हैं, ओम प्रकाश सर जुड़ चुके हैं। तो सब लोग रेडी हो गए हो, सारे आंसर सबके क्या होने चाहिए, सही होने चाहिए। जल्दबाजी में जो है गलत आंसर नहीं दोगे और अगर नहीं बन रहा है एक बार देखकर तो क्या करना है, स्किप। एग्जामिनेशन में भी यही स्ट्रैटेजी अपनानी है। पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। <clears throat> Which of the following has released a white paper titled Vision 2035 Public Health Surveillance in India? निम्नलिखित में से किसने Vision 2035 Public Health Surveillance in India शीर्षक से एक श्वेत पत्र जारी किया है? ऑप्शन है planning commission, NITI Aayog, National Development Council, Ministry of Health and Family Welfare या फिर सीवीसी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, केंद्रीय सतर्कता आयोग। इनमें से किसने एक व्हाइट पेपर विजन 2035 जो है वो रिलीज किया है पब्लिक हेल्थ सर्विलियंस पर? बिल्कुल जो है आंसर आने लग गए हैं। निखिल सर जुड़ चुके हैं, भाई very good morning Nikhil sir. ठीक है, तो आंसर क्या है, नीति आयोग ने लॉन्च किया है vision 2035। NITI Aayog National Institution for Transforming India है।
जो पूरी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर ही काम करती है, तो हेडक्वार्टर कहां पर ही रहेगा, न्यू दिल्ली में ही लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। Export Import Bank of India has extended US dollar 448 million line of credit to which country recently for various infrastructure projects? Export Import Bank of India ने हाल ही में विभिन्न बुनियादी ढांचे परियोजनाओं के लिए किस देश को 448 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है? तो हाल ही में एग्जिम ने जो है किस कंट्री को 448 मिलियन लाइन ऑफ क्रेडिट दिया है? मतलब जो है ये अमाउंट वो कंट्री यूज करती रहेगी, तो एलओसी मतलब लाइन ऑफ क्रेडिट जो है यहाँ पे वो रहता है, ठीक है ना। तो एक समय तक जो है वो कंट्री इस पूरे अमाउंट को यूज करती रहेगी। तो कौन कौन सी कंट्री है ऑप्शन में? अजेरबैजान, जॉर्जिया, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान या फिर अर्मेनिया। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक ने जो है किस कंट्री को 448 मिलियन लाइन ऑफ क्रेडिट दिया है, इतना अमाउंट दिया है उस कंट्री में विभिन्न बुनियादी ढांचों की परियोजनाओं के लिए। बिल्कुल सही भाई, आंसर आ गया, कौन सी कंट्री? उज्बेकिस्तान। तो इंडिया और उज्बेकिस्तान के साथ नौ अग्रीमेंट्स पर क्या हुआ था, साइन हुआ था। नेक्स्ट आ रहा है अगला question. Standard and Poor Global Rating had forecasted India financial year 2021 GDP at, ठीक है, S and P, S and P global rating ने भारत की फाइनेंशियल ईयर 2021 की जीडीपी का अनुमान जो है कितने पर लगाया है? तो एस एंड पी है स्टैंडर्ड एंड पुअर, ये ग्लोबल रेटिंग एजेंसी जो है यूएसए की, ये इसने ये कहा है कि इंडिया में जो है फाइनेंशियल ईयर 2021 में ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट मतलब जो है इतनी ग्रोथ रेट जो है कितने परसेंट रहेगी, तो जीडीपी जो है कितने परसेंट रहेगी, सकल घरेलू उत्पाद देश का कितना परसेंट रहेगा, ये फोरकास्ट किया है एस एंड पी ने। कितना परसेंट भाई, कितना परसेंट किया है? यस, कितना परसेंट किया है? माइनस सेवन पॉइंट सेवन परसेंट। कितना किया है? माइनस सेवन पॉइंट सेवन परसेंट, मतलब इतना जो है कॉन्ट्रैक्शन पे है, ठीक है। पहले जो उसका अनुमान था वो माइनस नाइन परसेंट था, वो तो थोड़ा सा बड़ा है। अब कहा है कि कितनी रहेगी जीडीपी? माइनस सेवन पॉइंट सेवन परसेंट। तो नो डाउट जो है वैक्सीनेशन आने के बाद जो है इसे चेंज भी किया जाएगा और आप देखोगे कि तेजी से जो है इकोनॉमी क्या होगी, ग्रो भी करेगी। नेक्स्ट आ रहा है अगला question. Name the ship recently launched by Garden Reach Shipbuilders and Engineers Limited, Kolkata, which is the first of the three projects of 17A ships. Garden Reach Shipbuilders and Engineers Limited, GRSE Kolkata द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गए जहाज का नाम बताइए जो तीन सत्रह ए जहाजों में से पहला है, ठीक है। तो GRSE जो है वो पूरी की पूरी सीरीज बना रहा है 17A शिप्स की, तो आपको जो है पहली शिप का नाम बताना है जो इसने बना ली है, लॉन्च कर दी है। ऑप्शन है आपके पास तारागिरी, दूनागिरी, विंध्यागिरी या फिर हिमगिरी, ठीक है। तो बिल्कुल जो है आंसर आने लग गया है, कौन सी है भाई? हिमगिरी है वो जहाज, ठीक है ना। जो प्रोजेक्ट 17 ए शिप्स का है उसमें से पहला जो है लॉन्च कर दिया गया है कौन सा? Himgiri. Very good everyone. Next आ रहा है अगला क्वेश्चन।
Who has won gold medal in 10 meter air rifle shooting event at the International Online Shooting Championship? अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में 10 metre air rifle shooting event में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो गोल्ड मेडल आपको बताना है। 10 metre air rifle shooting event में जो है किसने जो है हासिल किया है? इंटरनेशनल ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप हुई है। ऑप्शन है विष्णु शिवराज, ठीक है, इसके अलावा ऑप्शन है आपके पास हल्केन यशवर्धन, मार्टिन स्टेफन या फिर प्रत्युष अमन बारिक। तो बिल्कुल जो है आंसर आ चुके हैं। कौन है भाई, कौन है? यशवर्धन है। कौन है? यशवर्धन है। ध्यान रखना कि यशवर्धन जो है वो किस फील्ड से बिलोंग करते हैं, तो वो कौन सी फील्ड से बिलोंग करते हैं? शूटिंग से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। <clears throat> Shripati Kanchale, who has won prestigious Hind Kesari title in 1959, passed away recently. He was a Shripati Khan Chakle, जिनका 1959 में प्रतिष्ठित हिंद केसरी का खिताब जीता था जिन्होंने, हाल ही में उनका निधन हो गया है। वह किस खेल से संबंधित थे या कौन सी फील्ड से संबंधित थे? आपके पास ऑप्शन है बायोलॉजिस्ट थे, हॉकी प्लेयर थे, इकोनॉमिस्ट थे, साइंटिस्ट थे या फिर रेसलर थे। तो श्रीपति खान चलाने जी जिनका हाल ही में निधन हो गया है, जिन्हें हिंद केसरी अवार्ड से नवाजा गया था 1959 में, वो किस फील्ड से बिलोंग करते थे? तो बिल्कुल आंसर आ चुका है भाई, वो क्या थे? रेसलर थे। ठीक है, तो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं श्रीपति खान चनाले जी, जिन्हें हिंद हिंद केसरी का अवार्ड दिया गया था और ये रेसलिंग में जो है सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है 1959 में, जिनका हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, where is the headquarter of EXIM, export import bank of India का मुख्यालय कहां पर स्थित है? जल्दी से बता दो भाई, एग्जिम का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? फटाफट सेशन को क्या करते जाना है, शेयर करते जाना है। Headquarter of export import bank EXIM का मुख्यालय कहां पर लोकेटेड है? ऑप्शन है मुंबई, न्यू दिल्ली, हैदराबाद या फिर बेंगलुरु। गलत नहीं होना चाहिए, आराम से सोचना। एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक एग्जिम का मुख्यालय कहां पर स्थित है? ठीक है, जो आयात निर्यात में मदद कर रहा है एग्जिम, जिसपे हमने हाल ही में बात की थी कि उज्बेकिस्तान को 448 मिलियन यूएस डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट भी दिया है एग्जिम बैंक ने। तो बिल्कुल हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? मुंबई में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? मुंबई में लोकेटेड है। एग्जिम की अगर हम बात करें एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक की, तो चेयरमैन डेविड रास्क्विना जी हैं और एग्जिम जो है वो बना था फर्स्ट जनवरी 1982 में, 1982 में बना है ये नाबार्ड के साथ। नाबार्ड बना था 12 जुलाई 1982 को और दोनों बने हैं छठवीं पंचवर्षीय योजना में, सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान में, क्योंकि छठवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली थी? 1980 से लेकर कब तक चली? 1985 तक। उसके बीच में बने हैं एग्जिम और नाबार्ड दोनों सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान में। तो हेडक्वार्टर बिल्कुल कहां पर है? मुंबई में है। नेक्स्ट आ रहा अगला question, on which river the Indira Sagar dam is located? Indira Sagar बांध जो है किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन है गंगा, ताप्ती, नर्मदा, बेतवा या फिर सोन। इंदिरा सागर डैम जो है किस नदी पर बना हुआ है? तो एक मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है इंदिरा सागर डैम जो है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, ठीक है। और ये जो लोकेटेड है इंदिरा सागर डैम प्रोजेक्ट, ये मध्य प्रदेश का प्रोजेक्ट है और किस रिवर पर बना होगा फिर भाई मध्य प्रदेश वासियों बता दो किस रिवर पर बना होगा भाई?
नर्मदा रिवर पर बना हुआ है। किस रिवर पर बना है? नर्मदा रिवर पर बना हुआ है इंदिरा सागर डैम। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Pattadakal dance festival is celebrated in which state? Pattadakal नृत्य महोत्सव जो है किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके पास ओडिशा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका या फिर तेलंगाना। आराम से सोच के बताना, पट्टाडक्कल डांस फेस्टिवल जो है किस राज्य में मनाया जाता है, किस राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है? तो आपको पता है कि फेस्टिवल्स में से क्वेश्चन आना, लोक नृत्य में से क्वेश्चन आना, ये फिक्स रहेगा। तो पट्टाडक्कल डांस फेस्टिवल पूछा है, देखो ऑप्शन कंफ्यूजिंग है, ठीक है, और सही ऑप्शन कौन सा है? कर्नाटका है। सही ऑप्शन कौन सा है? कर्नाटका है। कर्नाटका अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, Who is the present head of United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, मतलब यूनेस्को। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को के वर्तमान प्रमुख कौन है? ऑप्शन है Jean Lequin, Rafael Grossi, Audrey Azoulay, Masatsugu Asakawa या फिर Achim Steiner. United Nation Educational Scientific Cultural Organization UNESCO, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? पेरिस फ्रांस में है। जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट ये सब क्या करता है? घोषित करता है। इसके जो है हेड का नाम बताना है आपको, और बिल्कुल वो कौन है? फीमेल है, ऑड्रे अज्यूले, जो बिलोंग करती है कहां से? फ्रांस से ही बिलोंग करती है, ठीक है। मसात्सुगु असाकावा किसके हैं भाई? एशियन डेवलपमेंट बैंक के हैं। किसके हैं? एशियन डेवलपमेंट बैंक के हैं। और सारे के सारे ऑप्शंस जो है रिलेटेड हैं किसी ना किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से। तो जब आपको पीडीएफ मिल जाएगी तो एक बार फटाक से क्या कर लोगे? ढूंढ लोगे। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, Kaveri North Wildlife Sanctuary is located in which state? Kaveri उत्तर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? Kaveri north wildlife sanctuary कहां पर लोकेटेड है? कावेरी उत्तर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है तमिलनाडु, सिक्किम, नागालैंड, उत्तराखंड या फिर मणिपुर। तो कावेरी वाटर डिस्प्यूट वो जो है वो आपको पता होगा कर्नाटका और किस स्टेट के बीच में है कावेरी वाटर डिस्प्यूट, वहीं पर जो है कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी लोकेटेड है। तो बिल्कुल सही आंसर आने लग गए भाई, कहाँ पे लोकेटेड है? तमिलनाडु में। तो कावेरी वाटर डिस्प्यूट भी जो है, ठीक है, ये वाटर डिस्प्यूट भी किस किस कंट्री, किस किस स्टेट्स के बीच में है? तमिलनाडु और कर्नाटका के बीच में है। और कावेरी उत्तर वन्यजीव अभ्यारण्य भी कहाँ पे लोकेटेड है? तमिलनाडु में लोकेटेड है, ध्यान रखना। तो वाटर डिस्प्यूट कावेरी वाले से भी काफी बार जो है क्वेश्चन देखने को मिला है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Chandoli national park is located in which state? Chandoli राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है नागालैंड, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, उत्तराखंड या फिर मणिपुर। आराम से सोचकर आंसर देना है। चंदोली नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है, कहाँ पर स्थित है? जल्दीबाजी में एग्जामिनेशन में भी जो है बनता बनाया आंसर गलत नहीं करके आना है, क्योंकि जब बनता हुआ आंसर गलत करके आ जाते हैं तो बहुत ज्यादा गिल्ट फील होता है, ठीक है। नहीं बन रहा हो तो ठीक है, लेकिन अगर बनता हुआ गलती से गलत हो जाए, ठीक है ना, तो फिर बहुत बुरा लगता है भाई। चंदोली नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल जो है सही आंसर आने लग गए हैं। कहाँ पर लोकेटेड है, कहाँ पर है चंदोली नेशनल पार्क? महाराष्ट्र में लोकेटेड है, ठीक है ना। चंदोली नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड है? महाराष्ट्र में, और काफी बार जो है क्वेश्चन पूछे जाता है इससे। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, which bank has partnered with Aceware to launch Ace Money Micro ATM, that is automated teller machine service in Kochi, Kerala, that enables money withdrawal from their bank account from home. Kochi Kerala में एस मनी माइक्रो एटीएम सेवा शुरू करने के लिए किस बैंक ने एसवेयर के साथ भागीदारी की है जो घर में ही अपने बैंक खाते से पैसा निकालने में सक्षम बनाता है? तो घर में ही जो है आपको पैसा मिल जाएगा, 30-40 मिनट में जो है पैसा रिसीव कर लिया जाता है, ठीक है ना। तो एस मनी जो है, ठीक है, उसने किस बैंक के साथ जो है वो पार्टनरशिप की है कि कोची केरला में मनी विड्रॉ आप कर सकते हो अपने बैंक के खाते से घर बैठे ही। तो एसवेयर जो है वो एक कंपनी है जिसने S money micro ATM launch किया है कोची केरला में किस बैंक के साथ मिलकर? ऑप्शन है HDFC bank, Axis bank, Citi bank, Yes bank या फिर आईसीआईसीआई बैंक। तो बिल्कुल जो है किसके साथ ये पार्टनरशिप की गई है? आईसीआईसीआई बैंक के साथ ये पार्टनरशिप की गई है। आईसीआईसीआई बैंक अपने आप में एक ऐसा बैंक रहा है जो सबसे पहला यूनिवर्सल बैंक रहा जिसने बहुत सारी सर्विसेज देना चालू किया। इंटरनेट बैंकिंग की शुरुआत भी सबसे पहले किसने की थी? आईसीआईसीआई बैंक ने की थी। और अब जो है एसवेयर के साथ मिलकर एस मनी माइक्रो एटीएम की शुरुआत कर दी है कोची केरला में कि घर बैठे जो है वो एटीएम मशीन से आप क्या कर सकते हो, पैसा विड्रॉ कर सकते हो। मतलब 30-40 मिनट में जो है आपको पैसा कोई ना कोई लाकर आपके घर पर डोर स्टेप्स पर प्रोवाइड कर देगा। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। भाई बहुत बढ़िया, सुमन, प्रवीण सर, मोनी पब्लिक तक भी जुड़े हुए हैं हमारे साथ, Sujeet sir very good, Keshav sir, Praveen sir, Ragini ma'am, Roshan बहुत बढ़िया, संदीप सर। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Which organization has set up a specialized department corporation finance investigation department to tackle promoters fraud? Promoter के फ्रॉड से निपटने के लिए किस संगठन ने एक विशेष विभाग निगम वित्त जांच सीएफआईडी की स्थापना की है? तो हाल ही में हमने न्यूज में देखा था कि किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सीएफआईडी मतलब कॉर्पोरेशन फाइनेंस इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट जो है एक स्पेशलाइज्ड डिपार्टमेंट बनाने की बात कर दी गई है कि जो आईपीओ इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग होता है या जो प्रमोटर्स के फ्रॉड होते हैं, ठीक है, इससे जो है बचा जा सके, उसके लिए एक पूरा डिपार्टमेंट अलग से सेटअप कर दिया है। तो किसने किया है? ऑप्शन है ministry of corporate affairs, RBI, association of mutual funds of India या फिर सेबी। तो CFID corporation finance investigation department भाई फ्रॉड से निपटने के लिए किसने बनाया है? बिल्कुल सही आंसर आ गया भाई, किसने बनाया था? सेबी ने। किसने बनाया था? सेबी ने। Securities and exchange board of India ने जो है इस डिपार्टमेंट को क्या किया है, बनाया है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, which field does the recent launched UNESCO Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman International Prize by UNESCO adopted on its 210th executive board belongs to. हाल ही में लॉन्च किए गए UNESCO Bangladesh Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman international prize को किस क्षेत्र में दिया जाएगा? तो ये जो यूनेस्को ने घोषणा की थी कि बांग्लादेश के father of the nation Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman ji के नाम पर जो इंटरनेशनल प्राइज डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा वो किस क्षेत्र में दिया जाएगा? ऑप्शन है innovative pedagogy, creative economy, inclusive development या फिर क्लाइमेट चेंज। तो किस फील्ड में इस अवार्ड को दिया जाएगा? ये एक इंटरनेशनल प्राइज रहेगा जो हर दो साल में एक बार दिया जाएगा, जिसमें पचास हजार यूएस डॉलर का इनाम रहेगा। तो यूनेस्को ने ये कह तो दिया है किस फील्ड में ये इस अवार्ड को दिया जाएगा। तो बिल्कुल सही आंसर आ गया कौन सा? क्रिएटिव इकोनॉमी, ठीक है ना, रचनात्मक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में इस अवार्ड को क्या किया जाएगा? डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Who is ranked as the world's number one driver as per Formula One ranking on December 2020? दिसंबर 2020 को फॉर्मूला वन रैंकिंग के अनुसार दुनिया के नंबर वन ड्राइवर के रूप में किन्हें स्थान दे दिया गया है? तो फॉर्मूला वन ड्राइवर जो है, फॉर्मूला वन रेसर कौन बन गए हैं? जो नई लिस्टिंग आई है फॉर्मूला वन रैंकिंग की, ऑप्शन है Charles Leclerc, Sebastian Vettel, Lewis Hamilton या फिर वेल्टेरी बोटास। तो बिल्कुल कौन बन गए होंगे फॉर्मूला वन के नंबर वन रेसर? भाई ब्रिटेन को बिलोंग करने वाले, मर्सिडीज से जो है गाड़ी चलाने वाले कौन? लुइस हैमिल्टन। किसे बना दिया गया है? लुइस हैमिल्टन जो है world number one Formula One racer बन गए हैं। बिल्कुल। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Which bank launches its digital payment services Dak Pay aim to transform banking services at the last mile? किस बैंक ने अपने डिजिटल भुगतान सेवाएं डाक पे को लॉन्च किया है जिसका उद्देश्य अंतिम मील तक बैंकिंग अनुभव को बदलना है? तो डाक पे सर्विस की शुरुआत जो है किस बैंक ने कर दी है जिसमें बैंकिंग एक्सपीरियंस को पूरी तरीके से चेंज कर दिया जाएगा? ऑप्शन है India Post Payment Bank, Airtel Payment Bank, AU Small Finance Bank या फिर आईसीआईसीआई बैंक। तो बिल्कुल किस बैंक ने जो है डाक पे सर्विस की शुरुआत कर दी है, वो कौन सा बैंक है भाई? इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है, जिसका बना था फर्स्ट सितंबर 2018 में। तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च कर दिया है किस नाम से? डाक पे के नाम से। किस नाम से? डाक पे के नाम से। तो आपको जो है सारी की सारी पोस्टल फाइनेंशियल सर्विसेज, जो पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड फाइनेंशियल सर्विसेज होती हैं, उसकी होम डिलीवरी घर बैठे ही मिलेगी। ठीक है, तो कहीं ना कहीं जो डाक या पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड एम्प्लॉयज हैं उन्हें भी इससे क्या होगा, बेनिफिट होगा। तो डिजिटल पेमेंट सर्विसेज के साथ साथ जो है आपको जितनी भी पोस्टल फाइनेंशियल सर्विसेज होंगी वो आपको घर बैठे मिलेंगी। तो डाक पे जो है एक नया डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च कर दिया है किसने, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने। जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो भाई, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर लोकेटेड है, ये लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट आ रहा है क्वेश्चन, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को जो है नेशन ने क्या किया है, उनकी सत्तर।
वर्ष की जो पुण्यतिथि थी उस पर क्या किया है, श्रद्धांजलि अर्पित की है। वो कौन से नंबर के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के, वे भारत के कौन से नंबर के उप प्रधानमंत्री थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को जो है उनकी सत्तरवीं सेवेंटी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि अर्पित की गई है। वह भारत के कौन से नंबर के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे? भाई बहुत बढ़िया। हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है भाई? न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। बहुत बढ़िया। अगर हम बात करें तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी कौन से नंबर के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के? तो बिल्कुल कौन से नंबर के थे भाई? फर्स्ट नंबर के थे। कौन से नंबर के थे? फर्स्ट नंबर के थे। कुछ लोग मुंबई कह रहे हैं, कुछ लोग न्यू दिल्ली कह रहे हैं। कौन से नंबर के थे? फर्स्ट नंबर के थे। नेक्स्ट आ रहा है अगला question. RBI has planned to set up automated bank note processing center that is ABPC in which city for receipt, storage and dispatch of currency notes. RBI ने मुद्रा नोटों की प्राप्ति, भंडारण और प्रेषण के लिए किस शहर में एक स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र ABPC स्थापित करने की योजना बनाई है? तो ये एक ऐसी यूनिट रहेगी, एक ऐसा सेंटर रहेगा जहां पे स्टोर किए जाएंगे बैंक नोट्स, उन्हें डिस्पैच किया जाएगा। तो जिसे नाम दिया गया है ABPC, automated bank note processing centre बनाएगा आरबीआई। और ये कहां पर बनना है? बिल्कुल कहां पर? जयपुर राजस्थान में। कहां पर? जयपुर राजस्थान में। यस रागिनी मैम। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को आयरन मैन ऑफ इंडिया के तौर पर जाना जाता है। और जो है अगर हम बात करें तो स्टैचू ऑफ कौन सी बनी हुई है उन्हीं के उपलक्ष्य में भाई स्टैचू ऑफ यूनिटी भी बनी हुई है। नेक्स्ट जो है अगला question, Pattachitra style of painting belongs to which Indian state? Pattachitra शैली चित्रकला जो है वो किस राज्य से संबंधित है? ठीक है, तो आप जो है स्क्रीन पर देख रहे हो ये पट्टचित्र स्टाइल ऑफ पेंटिंग है। तो स्टाइल ऑफ पेंटिंग में से क्वेश्चन बनाया जाता है एक, पट्टचित्र स्टाइल ऑफ पेंटिंग कहाँ से बिलोंग करती है? ऑप्शन है असम, ओडिशा, मध्य प्रदेश या फिर केरला। तो हिंदू माइथोलॉजी पर बेस्ड रहती है पट्टचित्र स्टाइल ऑफ पेंटिंग और कहाँ से बिलोंग करती है? ओडिशा की है ये पेंटिंग स्टाइल। ठीक है, कहाँ की है? ओडिशा की है ये पेंटिंग स्टाइल। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, PM lays the foundation stone of fully automated milk processing and packing plant at which dairy in Kutch? PM Modi ji ने कच्छ में किस डेयरी में पूरी तरीके से स्वचालित दूध प्रसंस्करण और पैकिंग प्लांट की क्या रख दी है? आधारशिला रखी है। तो मोदी जी जो है कच्छ गुजरात की विजिट पर थे, बहुत सारी इंपॉर्टेंट योजनाओं की घोषणा की गई है। इसके अलावा जो है आधारशिला रखी गई है, एक फुली ऑटोमेटेड मिल्क प्रोसेसिंग और पैकिंग प्लांट रहेगा कच्छ में। कौन सी डेयरी में जो है ये पूरी तरीके से ऑटोमेटेड पैकिंग प्लांट काम करेगा, मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट काम करेगा? तो बिल्कुल ऑप्शन है आपके पास सरहद डेयरी, अमूल डेयरी, सांची डेयरी या इनमें से कोई भी नहीं। तो कहां पर जो इसका विमोचन किया गया है, आधारशिला रखी गई है कौन सी डेयरी कच्छ में? तो वो है कौन सी डेयरी? सरहद डेयरी। कौन सी डेयरी? सरहद डेयरी। भाई अमूल डेयरी भी लोकेटेड जो है वो कहां पर है? गुजरात में ही है, जिसका फुल फॉर्म क्या है? आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड होता है अमूल का फुल फॉर्म। ठीक है, आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड होता है किसका फुल फॉर्म? अमूल का फुल फॉर्म। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Padma Vibhushan awardee Roddam Narasimhan ji has passed away, वो किस क्षेत्र से बिलोंग करते थे? पद्म विभूषण से सम्मानित रोडम नरसिम्हन जी का हाल ही में निधन हो गया है, यह किस फील्ड से बिलोंग करते थे? आपके पास ऑप्शन है इकोनॉमिस्ट थे, एरोस्पेस साइंटिस्ट थे, पायलट थे कि हिस्टोरियन थे। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं पद्म विभूषण अवार्डी रोडम नरसिम्हन जी का, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स इनके नाम पर रहे हैं और ये क्या थे? एरोस्पेस साइंटिस्ट थे, ठीक है ना, ये क्या थे? एरोस्पेस साइंटिस्ट थे। तो इसरो के बहुत सारे फील्ड्स में भी इनकी जो है क्या रही है, मदद रही है। इन्हें पद्म विभूषण से भी नवाजा गया था और ये साइंटिस्ट थे, वो भी एरोस्पेस साइंटिस्ट थे, ध्यान रखना। नेक्स्ट आ रहा अगला question, India to launch which of the following communication satellite which will be India's 42nd communication satellite? Bharat निम्नलिखित में से कौन सा संचार उपग्रह लॉन्च करेगा जो भारत का 42 नंबर का संचार उपग्रह रहेगा? तो जी सैट की अगर हम बात करें तो जी सैट 11 को ये कहीं ना कहीं रिप्लेस कर देगा। तो कौन सा जो है कम्युनिकेशन सैटेलाइट लॉन्च करने वाला है इंडिया, जो इंडिया का 42nd कम्युनिकेशन सैटेलाइट रहेगी? ऑप्शन है INSAT three C, G sat seven A, C M S zero one या फिर इनसैट टू डी टी। ठीक है, तो कौन सी लॉन्च करने वाला है कम्युनिकेशन सैटेलाइट? बिल्कुल कौन सी है communication satellite? C M S zero one जो है भारत लॉन्च करने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, Ola signed MOU with which state to set up its first electronic scooter factory? Ola ने किस राज्य के साथ अपना पहला इलेक्ट्रॉनिक स्कूटर कारखाना स्थापित करने के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर कर लिए हैं, जो वर्ल्ड की सबसे बड़ी जो है फैक्ट्री कही जा रही है, मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री कही जा रही है, जिसके लिए इन्वेस्टमेंट किया है ओला ने कितना 2400 करोड़ का इन्वेस्टमेंट कर दिया है। कहां पर? तमिलनाडु में। कहां पर किया है भाई? तमिलनाडु के साथ ओला ने क्या किया है? समझौता किया है। बिल्कुल, ओला के जो है चेयरमैन का नाम बताओगे कमेंट बॉक्स में लिखकर। शुरुआत किसने की थी? ओला की। ठीक है, तो ओला के अध्यक्ष है, ओला के हेड कौन है ये लिखकर बताओगे भाई कमेंट बॉक्स में, सबको नाम याद आ रहा होगा, उनका चेहरा भी याद आ रहा होगा। तो ओला के जो है हेड कौन है ये कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे। यस, नेक्स्ट आ रहा है अगला question, 2023 FIH men's hockey world cup will be hosted in which state? 2023 FIH पुरुष हॉकी विश्व कप किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? जल्दी से बता दो भाई। FIH federation of international hockey ने यह कह दिया है कि 2023 का मेंस हॉकी वर्ल्ड कप जो है कौन सा स्टेट होस्ट करेगा? ऑप्शन है महाराष्ट्र, ओडिशा, आंध्र प्रदेश या फिर कर्नाटका। जल्दी से बता दो 2023 का FIH men's hockey world cup कौन सा राज्य जो है होस्ट करेगा? तो बिल्कुल वो कौन सा रहेगा? Good morning JK Rawat sir जो है बहुत लेट हो गए हो। ठीक है, कहाँ कहाँ पे होगा 2023 का FIH men's hockey world cup कहाँ पे होगा भाई? ओडिशा में होगा। ठीक है, कहाँ पर होगा? ओडिशा में होगा। किसी ने जो है ओला के हेड का नाम नहीं बताया है अभी तक, मैं देख रही हूँ। ठीक है, कि कोई तो बताएगा ओला के हेड का नाम क्या है।
नेक्स्ट आ रहा है अगला question, who has become the president of International Boxing Association AIIB? International Boxing Association AIIB के प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं? ठीक है, AIIB Association of International Boxing Association है। अगर हम बात करें तो हमने कहा था ओलंपिक्स की शुरुआत हो रही है, अब बहुत सारे जो है क्या होंगे, प्रेसिडेंट चेंज होंगे अलग अलग स्पोर्ट्स एसोसिएशन के। तो नए प्रेसिडेंट कौन बना दिए गए हैं इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के? ऑप्शन है ग्रेग बार्कले, अनिका सोरेस्टम, उमर क्रेमलेव या फिर जेना वर्ल्ड्रिच। ठीक है, सारे के सारे नाम जो है वो सुने सुने से लग रहे होंगे। इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के नए प्रेसिडेंट किन्हें बना दिया गया है? बिल्कुल भावेश अग्रवाल आंसर आ गया है। Sangeeta Majhi ji very good, very good. Manoj sir, Aastha the rider ने भी आंसर दे दिया है भाई, बहुत बढ़िया। ओला के कौन है? भावेश अग्रवाल है। प्रेसिडेंट इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के किन्हें बना दिया गया है? उमर क्रेमलेव को बना दिया गया है। किन्हें बना दिया गया है? उमर क्रेमलेव को बना दिया गया है नया एसोसिएशन ऑफ बॉक्सिंग एसोसिएशन का क्या प्रेसिडेंट। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जो है भाई संडे को 28 दिसंबर को जो है 12 घंटे की लगातार क्लास आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, 6 से 12 जो है मैं current affairs लेकर आऊंगी, जिसमें जनवरी से लेकर इवन दिसंबर से लेकर अभी तक जो है पूरे दिसंबर तक हम कवर करेंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs रहेंगे जो इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके Railway के एग्जामिनेशन के लिए। फिर जो है दोपहर में बारह से शाम में छह बजे तक जो है लगातार छह घंटे की क्लास रहेगी आपकी, किसकी? रीजनिंग की रहेगी, क्योंकि दो क्लासेस पिछले संडे को ऑलरेडी हो चुकी है, मैथ्स और साइंस की क्लास आपकी ऑलरेडी कंडक्ट की जा चुकी है। तो बिल्कुल आखिरी बार है, अब रिवीजन की तरफ जो है हमें बढ़ना है, क्योंकि सबको पता है कि 28 से जो है आरआरबी एनटीपीसी के एग्जामिनेशन स्टार्ट होने वाले हैं। जल्दी एडमिट कार्ड भी क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे। तो बिल्कुल सुबह 6 से 12 संडे को, ठीक है, current affairs का शो रहेगा और दोपहर में 12 से 6 जो है वो रीजनिंग रहेगा। तो पूरे Railway से जो बेस्ड है, Railway से रिलेटेड current affairs जो है उन्हें हम कवर करेंगे। स्टैटिक पोर्शन भी रहेगा जिसमें बैंकिंग के कैंडिडेट्स को भी बहुत ज्यादा क्या मिलेगा, फायदा मिलेगा और उनका पूरा एक बार जो क्या हो जाएगा, क्विक रिविजन हो जाएगा, जो उनके SBI के एग्जामिनेशन में भी क्या होगा, बिल्कुल काम में आएगा। जो अभी तक टेलीग्राम चैनल से कनेक्ट नहीं हुए हैं भाई, आप सिलेक्शन विद चांदनी के नाम से टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हो या फिर जी Mahendras लाइव के नाम से भी टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हो। आप चाहो तो किसी में भी अपने आप को क्या कर सकते हो, एड ऑन कर सकते हो। सारे पीडीएफ इंपॉर्टेंट नोट्स जो है वो यहीं पे प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। अगर हम बात करें तो आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। जितने भी नए कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए थे जो है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much to all of you. जाते जाते सेशन को लाइक जरूर करते जाइएगा। सब लोग अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा, अपने और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा। बढ़िया से खुशी खुशी क्या करते रहिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा, क्योंकि अब एग्जामिनेशन है लाइंड अप, तो बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अपने माइंड को फोकस रखते हुए, बिल्कुल फ्री रखते हुए बढ़िया से पढ़ाई करनी है। ठीक है, आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। सेवन थर्टी से आपके एडिटोरियल का सेशन लगा रहेगा। Thank you very much to all of you. Bye bye guys.